Mama immer nicht sagen.
हेलो दोस्तों, welcome to horrorland. आज मैं जो मूवी आपके लिए लेकर आया हूँ उस मूवी का नाम है Left Bank. ये मूवी एक बुल्गारियन मूवी है और बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड और मिस्टीरियस मूवी है। इस मूवी का ओरिजिनल नाम linkeroever है और ये मूवी 2008 में रिलीज हुई थी। मूवी में कल्ट, डेमन और पुनर्जन्म के बारे में बताया गया है। तो आइए वीडियो में चलते हैं और देखते हैं कि मूवी में क्या हुआ। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें।
जो लोग इस वीडियो को देखने के बाद में चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते वो तीन दिन में गायब हो जाते हैं।
तो इस मूवी की कहानी शुरू होती है एक नदी के किनारे से। ये बहुत ही अजीब सा सीन था और आखिर इसका मतलब क्या होगा ये हम कहानी में आगे देखेंगे। फिर हम हेला नाम की एक लड़की को देखते हैं जो कि अपनी बिल्डिंग के मैप पर कुछ रिसर्च कर रही थी। अब एक पेपर पर हेला सेलर 51 लिखती है। अब फिर हेला उसी सेलर 51 रूम की तरफ चली जाती है। उस रूम के अंदर जाने पर हेला को एक दीवार दिखाई देती है और दीवार के अंदर उसे एक सीक्रेट रास्ता मिलता है। वो उसी दीवार के अंदर चली जाती है, लेकिन उसके बाद हेला बाहर नहीं आती है। तो उसके साथ में ऐसा क्या हुआ ये हम मूवी की कहानी में आगे देखने वाले हैं। अब हम मेरी नाम की एक लड़की को देखते हैं जो कि एक रनर थी और सुबह अपनी माँ बाइके को बाय बोलकर मेरी अपनी ट्रेनिंग के लिए निकल जाती है। मेरी का ट्रेनर डॉक्टर था जो कि मेरी को एक यूरोपियन चैंपियनशिप में ले जाने के लिए मोटिवेट कर रहा था। मेरी का परफॉर्मेंस भी अच्छा था तो इसीलिए डॉक्टर को ये यकीन था कि मेरी चैंपियनशिप में चली जाएगी। फिर उसी ट्रेनिंग सेंटर में एक लड़का था जिसका नाम बॉबी था जो कि आर्चरी गेम में था और दोनों एक दूसरे को देखते हैं, लेकिन दोनों में कभी भी बातें नहीं हुई थी। अब एक दिन बॉबी नेकेड गर्ल्स के बाथरूम में आकर मेरी से उसका टॉवल मांगता है क्योंकि उसके फ्रेंड्स ने उसके कपड़े छुपा दिए थे। मेरी बॉबी को अपना टॉवल दे देती है और बॉबी उसके टॉवल को सैटरडे को वापस लौटाने की बात बोलता है, लेकिन सैटरडे मेरी का कंपटीशन था तो इसलिए दोनों सैटरडे के बाद में मिलने का डिसाइड करते हैं। अब जब कंपटीशन का दिन आता है तो मेरी उस दिन सेकंड नंबर पर जीत जाती है, जिस वजह से मेरी बहुत ही दुखी थी। डॉक्टर उसे समझाता है कि एंजा तीन साल से जीत रही थी तो उससे मेरी वैसे भी नहीं जीत सकती थी, लेकिन इसी के साथ में मेरी पोर्टुगल के कंपटीशन के लिए क्वालिफाई हो गई थी और यही बहुत बड़ी बात थी। फिर डॉक्टर की इन बातों से मेरी को और भी ज़्यादा गुस्सा आता है क्योंकि अपनी सेकंड प्लेस से वो बिल्कुल भी खुश नहीं थी और डॉक्टर भी मेरी से बहुत परेशान हो जाता है और वो चला जाता है। अब कंपटीशन के बाद में बॉबी मेरी से मिलने के लिए आता है और उसे उसका टॉवल देकर उसे घर तक लिफ्ट ऑफर करता है। घर तक छोड़ने के टाइम बॉबी मेरी को अपना फ़ोन नंबर भी ऑफर करता है और उसी रात मेरी अपने लिए शूज़ खरीदने के लिए जाती है। वो शॉपकीपर मेरी को शूज़ ट्राई करवा रहा था और तभी शॉपकीपर मेरी के अंडरगारमेंट को देख लेता है जिसमें ब्लड लगा हुआ था और मेरी को भी पता चल जाता है कि उसके अचानक से पीरियड शुरू हो गए हैं। लेकिन मेरी वहाँ से जाने के लिए खड़ी होती है तो बेहोश हो जाती है, जिसके एक दिन के बाद में मेरी की आंखें खुलती है और देखती है कि वो हॉस्पिटल में है डॉक्टर मार्क मेरी को बताते हैं कि उसके पीरियड के ब्लड का कलर कुछ ठीक नहीं था, जैसे कि उसे कोई वायरस लगा हो। वो मेरी को एक महीने तक रेस्ट करने को कहता है, क्योंकि उसका इम्यून सिस्टम बहुत ही वीक हो गया था। हमें यहाँ पर पता चलता है कि मेरी को एक साल में सिर्फ तीन ही बार पीरियड आए थे और अगर ऐसा ही चलता रहा तो मेरी कभी भी माँ नहीं बन पाएगी। यहाँ पर मेरी रेस्ट भी नहीं कर सकती थी, क्योंकि उसे अपने यूरोपियन चैंपियनशिप के लिए अच्छे से ट्रेनिंग करनी थी और इन सब बातों से मेरी बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्ब हो चुकी थी, क्योंकि एक तरफ उसका कंपटीशन था तो दूसरी तरफ उसकी माँ बनने की होप, दोनों ही मेरी के लिए बहुत ही ज़रूरी था। अगली रात को मेरी अपने नए जूता पहनकर बॉबी के साथ में फिल्म देखने के लिए जाती है, जिसके बाद बॉबी उसे अपने अपार्टमेंट पर लेकर जाता है। उस बिल्डिंग की केयरटेकर बॉबी की ग्रैंड मदर थी, तो इसलिए बॉबी यहीं पर रहा करता था। रूम के अंदर मेरी बॉबी के पेरेंट की फ़ोटो देखती है और बॉबी के फादर भी एक आर्चरी प्लेयर थे। बॉबी से मेरे को ये भी पता चलता है कि जब उसके पेरेंट की एक कार एक्सीडेंट में मौत हो गई तब वो सिर्फ पंद्रह साल का था। दोनों फिर एक दूसरे से बातें करते करते करीब आ जाते हैं और इंटीमेट होते हैं। यहाँ पर हम बॉबी की बॉडी पर बहुत सारे मार्क को नोटिस करते हैं, जो बात मेरी नोटिस नहीं करती है। मेरी बॉबी के साथ में बहुत खुश थी, उसे उसी की बिल्डिंग में रहने को कहता है ताकि दोनों एक साथ टाइम स्पेंड कर पाए। अब अगली सुबह मेरी कुछ चीज़ें लाने के लिए मार्केट जा रही थी और वापस आने के बाद में पीटर नाम का एक डिलीवरी बॉय मेरी से हेला के बारे में पूछता है। यहाँ पर हेला वही लड़की थी जिसे हमने मूवी की शुरुआत में देखा था, लेकिन मेरी यहाँ पर नहीं थी तो उसे हेला के बारे में कुछ भी पता नहीं था। हेला का जो लेटर आया था मेरी उसे भी अपने पास में रख लेती है। तब मेरी देखती है कि गिलबर्ट नाम का एक आदमी एक लड़की के साथ में झगड़ा कर रहा है और वो उसे थप्पड़ मारकर वहाँ से चली आती है। मेरी को देखकर गिलबर्ट उसका पीछा करता है और मेरी जल्दी से लिफ्ट में घुस जाती है, लेकिन लिफ्ट के खुलते ही गिलबर्ट मेरी के सामने आ जाता है। गिलबर्ट मेरी से पूछता है कि मेरी इस बिल्डिंग में किसके साथ में रहती है। मेरी जब बॉबी का नाम लेती है तो गिलबर्ट कहता है कि बॉबी ने तुमको चुनकर अच्छा किया और अब तुम हम में से एक हो। मेरी को गिलबर्ट की बातें कुछ समझ नहीं आती है। फिर उसी टाइम व्लेड नाम का एक आदमी मेरी के पास में आकर उसे उसकी चाबियां देता है, जो कि मेरी मेल बॉक्स के पास में भूल गई थी। मेरी फिर से बॉबी के अपार्टमेंट में आती है, जहां पर वो गिलबर्ट और व्लेड के बारे में बताती है और बॉबी मेरी को उन सबसे दूर रहने को कहता है। दोनों अब बाहर घूमने के लिए भी जाते हैं और बीच पर दोनों एक दूसरे के गेम के बारे में बातें भी करते हैं। मेरी अपने आने वाले चैंपियनशिप के लिए बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड थी और बॉबी भी मेरी को उसके गेम के लिए बहुत ही ज़्यादा मोटिवेट कर रहा था। फिर उसके बाद दोनों जंगल की तरफ जाते हैं और वहाँ भी दोनों इंटीमेट होते हैं। फिर इसके बाद मेरी ये डिसाइड कर लेती है कि वो अब से बॉबी के साथ में ही रहा करेगी। मेरी घर जाती है और अपना सामान पैक करने लगती है और कपड़े चेंज करते टाइम मेरी नोटिस करती है कि उसके अंडरगारमेंट में कुछ ब्लैक कलर के एशेस जमा हो गए थे। यहाँ पर वो एशेस उसके प्राइवेट पार्ट से निकल रहे थे, लेकिन मेरी इन बातों पर ज़्यादा ध्यान नहीं देती है और अपने कपड़े पहनकर बाहर आती है। बाहर मेरी देखती है कि उसकी माँ बीके और बॉबी एक दूसरे से बातें कर रहे थे और बीके को वो भी पसंद भी आता है। मेरी अब अपनी माँ से बाय कहती है और बॉबी के साथ में रहने के लिए यहाँ पर हम फिर से उसी रिवर के किनारे को देखते हैं जो कि धीरे धीरे ब्लैक हो रहा था, ठीक उसी तरीके से जिस तरह मेरी के प्राइवेट पार्ट से एशेस निकल रहे थे।
उसके बाद बॉबी मेरी को लेकर अपने ग्रैंड मॉम के पास में जाता है ताकि वो उसके अपार्टमेंट की एक की ले सके। यहाँ पर ग्रैंड मॉम मेरी को देखकर कुछ ज़्यादा ही खुश हो रही थी। उसकी ग्रैंड मॉम ये भी कहती है कि तुम बॉबी की बाकी गर्लफ्रेंड से ज़्यादा अच्छी हो। तो अब अगले दिन मेरी जब फॉरेस्ट में जॉगिंग कर रही थी तो उसे एक बेबी रोते हुए दिखता है, जिससे मेरी उठाकर ब्रेस्ट फीडिंग करने लगती है। अब अगली पल वो बेबी एक एडल्ट हो चुका था, जिसे मेरी अभी भी ब्रेस्ट फीडिंग करवा रही थी, लेकिन ये सब मेरी का एक सपना था। उसी दिन मेरी को वॉमिटिंग हो रही थी, लेकिन वो इस बात पर ज़्यादा ध्यान नहीं देती है। उसी दिन बॉबी जब घर पर नहीं था तो बॉबी की एक नेबर जीन और उसकी बेटी कैटन उससे मिलने आती है। मेरी उनको घर के अंदर बुलाती है और वे लोग एक दूसरे से बातें करने लगते हैं और मौका देखकर मेरी वर्ली से हेला के बारे में पूछती है ताकि वो हेला का लेटर उसे लौटा दे। वर्ली से मेरा को पता चलता है कि हेला एक दिन अचानक मिसिंग हो गई थी और गायब होने से पहले वो डिप्रेशन में थी। पुलिस और लोगों ने उसे बहुत ही ढूंढा था, लेकिन हेला कहीं नहीं मिली। वर्ली मेरी को हेला के बॉयफ्रेंड डर्क का फ़ोन नंबर देती है ताकि मेरी हेला का लेटर डर्क को दे पाए और हेला का एक बॉक्स भी वर्ली मेरी को देती है। ये वही अपार्टमेंट था जहाँ पर हेला पहले रहा करती थी और उनके जाने के बाद में मेरी हेला की बात सोचकर और ज़्यादा टेंशन में आ गई थी। हम देखते हैं कि रात को जब मेरी नहा रही थी तो उसके प्राइवेट पार्ट से और भी ज़्यादा एशेस निकल रहे थे। बॉबी जब उसके पास में आता है तो मेरी उससे हेला के गायब होने के बारे में पूछती है, लेकिन बॉबी के मुताबिक उसे हेला के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं पता। लेकिन हेला के गायब होने के कारण उसे ये अपार्टमेंट बहुत ही सस्ते में मिल गया था। अब मेरी को अच्छा फील करवाने के लिए बॉबी उसे डिनर पर लेकर जाता है, जहाँ पर दोनों अपने अपने पेरेंट के बारे में बातें कर रहे थे। बॉबी के मुताबिक वो अपने पेरेंट को मिस नहीं करता, क्योंकि उसके पेरेंट फिर से रिबॉर्न होकर अपनी नई लाइफ की जर्नी को शुरू कर रहे थे। यहाँ पर बॉबी मेरी को अपना एक ड्रैगन का लॉकेट भी दिखाता है, जिसका मतलब था न्यू जर्नी। फिर उस रात को मेरी को सपना आता है कि वो अपने घर के कचरे को डस्टबिन में फेंकने जा रही थी, लेकिन यहाँ पर वो खुद ही एक ब्लैक पिट के अंदर चली गई थी और अपने इन अजीब अजीब सपनों के कारण मेरी मेडिसिन भी ले रही थी। फिर अगले दिन मेरी हेला के बॉयफ्रेंड डर्क को कॉल करके उसकी गर्लफ्रेंड के लेटर और बॉक्स को लेने के लिए बुलाती है, लेकिन डर्क उन चीज़ों को लेने से मना कर देता है और वो उसे दोबारा कॉल करने से मना करता है। मेरी लेटर को खुद ओपन करके देखती है और उस लेटर में उस बिल्डिंग के अंदर एक ब्लैक पिट होने के बारे में लिखा हुआ था। उस बॉक्स के अंदर भी बिल्डिंग से रिलेटेड बहुत सारे फोटोज और इन्फॉर्मेशन थी। कुछ साल पहले वहाँ पर बिल्डिंग था ही नहीं। मेरी को वही पेपर मिलता है जहाँ पर हेला ने मिसिंग होने से पहले सेलर 51 लिखा हुआ था। मेरी फिर उसे सेलर 51 अपार्टमेंट को देखने जाती है और उस अपार्टमेंट के डोर के पास में मेरी को बहुत सारे एशेस नजर आते हैं। अपार्टमेंट मेरी से खुलता नहीं है तो इसलिए वो अंदर नहीं जा पाती है। अब अगले दिन जब मेरी फॉरेस्ट में जॉगिंग कर रही थी तो उसके सीधे पैर के घुटने में बहुत ही बुरे तरीके से चोट लग जाती है डॉक्टर मार्क मेरी को दो महीने तक रेस्ट करने को कहता है और इसका मतलब मैरी अब कंपटीशन खेलने नहीं जा पाएगी। मेरी को चोट लगने के कारण उसके ट्रेनर डॉक्टर भी उसे नाराज़ हो जाते हैं, जिसके बाद मेरी अपने घर जाती है तो उसकी माँ बाइके उसके लिए खाना बना रही थी और मेरी के चोट लगने की खबर उनको पहले मार्क से लग चुकी थी। उसी टाइम मेरी के घर पर हेला का बॉयफ्रेंड डर्क आता है ताकि वो मेरी से मिले और अपने बिहेवियर के लिए डर्क मेरी से सॉरी कहता है और वो हेला का बॉक्स भी माँगता है और मेरी उसे घर के अंदर बुला लेती है। फिर डर्क से उसको पता चलता है कि हेला आठ महीने पहले से मिसिंग हो गई थी और पुलिस ने हेला को बहुत ही ढूंढा, लेकिन हेला को कोई भी नामो निशान नहीं मिला। फिर डर्क उनको उस बिल्डिंग की हिस्ट्री बताने लगता है जो कि हेला ने रिसर्च की थी। मिडिल एज के टाइम तक यहाँ पर कोई भी बिल्डिंग नहीं था, बस एक ब्लैक पिट था जिसे लोग डेबोलिक वेजिना कहते थे, जो कि वुमेन की सेक्सुअलिटी को रिप्रेजेंट करती थी। इस जगह पर सिर्फ विचेस और कल्ट के लोग रहा करते थे और नॉर्मल लोग उस ब्लैक पिट से डरा करते थे। सालों बाद उसी पिट को अंदर लेकर ये बिल्डिंग बना ली जिसे Left Bank कहा जाता था और आज भी बहुत से लोग इस बिल्डिंग में आने से डरते हैं। बीके भी यहाँ पर एक बात शेयर करती है कि उसे भी यहाँ पर बहुत ही अजीब और नेगेटिव एनर्जी फील होती है और यहाँ के नेबर को भी बहुत ही ज़्यादा सर दर्द और वॉमिटिंग में होती है। बीके तो मेरी को यहाँ पर रहने से भी मना किया करती थी, लेकिन मेरी अपनी माँ की बात को मजाक में लेती है। तभी वहाँ पर बॉबी आता है और डर्क और बॉबी एक दूसरे से बातें करते हैं और डर्क वहाँ से चला जाता है। बीके भी कुछ देर बाद उनसे बातें करके वहाँ से चली जाती है। अब अगले दिन मैरी उसी लाइब्रेरी में जाती है जहाँ पर हेला जाया करती थी और वहाँ पर ब्लैक पिट और टाउन से रिलेटेड बुक को पढ़ती है। उन बुक्स में मैरी को समय नाम के एक फेस्टिवल के बारे में पता चलता है जो कि सात साल में एक बार एक नवंबर को सेंट्स डे पर सेलिब्रेट करते हैं और उसके बाद में मैरी उन बुक को लेकर डर्क के पास में जाती है और उसे उन बुक को पढ़ने को कहती है। वहाँ भी मेरी की हेल्थ ठीक नहीं थी तो इसीलिए वो डर्का का बाथरूम यूज़ करती है जहाँ पर मेरी को वॉमिटिंग होती है। फिर उसकी ड्रेस वहाँ पर ख़राब हो चुकी थी और डर्क मेरी को हेला की पुरानी ड्रेस पहनने को देता है। डर्क भी अब जानना चाहता था कि उसकी गर्लफ्रेंड किन चीज़ों में फंस चुकी थी। मेरी डर्क को प्रेगनेंसी ऑफ डमीज नाम की हेला की एक बुक भी देती है। फिर अगले दिन मेरी डॉक्टर मार्का के पास में जाती है क्योंकि मेरी के पैर की हालत बहुत ही ख़राब हो चुकी थी और उसको पेन भी हो रहा था। मेडिसिन भी उसके ऊपर काम नहीं कर रही थी और मार्क मेरी का ब्लड लेता है। मेरी मार्क को उसकी बार बार वॉमिटिंग होने के बारे में बताती है, लेकिन मेरी ने सेक्स के बाद में पिल यूज़ की थी तो प्रेग्नेंट हो नहीं सकती थी और पीरियड भी उसे दो महीने से नहीं हो रहे थे। मार्क को भी मेरी की प्रॉब्लम समझ नहीं आ रही थी और वो मेरी के ब्लड टेस्ट के बारे में ही कुछ ठीक से बोल सकता था। फिर उसके बाद मेरी जब घर आती है तो उसके घर में व्लैड बॉबी के साथ में बैठा हुआ था, लेकिन व्लैड को देखकर मेरी खुश नहीं थी। बॉबी मेरी को समझाता है कि उसकी व्लैड के साथ में एक कार को लेकर डील होने वाली है, तो इसलिए वो व्लैड के साथ में दोस्ती कर रहा है। मेरी बॉबी को उसकी बॉडी में हो रहे चेंजेस के बारे में बताती है और बॉबी उसे कंफर्ट करने लगता है। यहाँ पर मेरी अपनी ज़िंदगी को फिर से नए तरीके से स्टार्ट करने के बारे में बातें कर रही थी।
तब बॉबी कहता है कि वो जैसा चाहती है बिल्कुल वैसा ही होगा। यहाँ पर सीन कट होता है और हम नदी के किनारे को देखते हैं जो कि अब पूरा काला हो रहा था। फिर अगले दिन मैरी से मिलने के लिए कैटरिन आती है, जो कि उसे सेलर 51 का मैप देती है। मैरी अब सेलर 51 की तरफ जाती है, जहाँ पर उसकी माँ कह रही थी कि उसे इस रूम से नेगेटिव एनर्जी फील हो रही थी। वो मैरी को वहाँ से चलने को कहती है, लेकिन मैरी को अपनी माँ पर गुस्सा आता है और उनको वहाँ से चले जाने का कहकर अपने अपार्टमेंट में चली जाती है। यहाँ पर मैरी की मॉम की हालत बहुत ही ज़्यादा बिगड़ गई थी और उनको चक्कर भी आ रहे थे। और यहाँ पर बॉबी की ग्रैंड मदर बीके को अपने साथ में ले जाती है। उसी दिन कार में बॉबी और मैरी फिर से इंटीमेट हो रहे थे और बॉबी मैरी को इवनिंग में ब्लेड की पार्टी में आने को कहता है। और उसी दिन मैरी डर्क के साथ में उस टाउन से रिलेटेड उसमें बताया गया था कि हर सात साल में एक बार एक नवंबर को द ड्रैगन्स गिल्ड नाम के एक ड्रैगन की डोल को सजाया जाता है। समायन फेस्टिवल में एक लड़के को उस ड्रैगन के लिए सेक्रीफाइस करके उस पिट के अंदर डाला जाता है और वो ड्रैगन एक डेमन को ही रिप्रेजेंट कर रहा था और स्प्रिंग सेशन के टाइम पर एक नई ज़िंदगी शुरू होती है। उसके बाद हमें डर्क से पता चलता है कि अगर फेस्टिवल के हिसाब से देखा जाए तो अगला समायन फेस्टिवल आठ दिन पहले है और इसलिए डर्क Left Bank बिल्डिंग छोड़कर उसके घर में मेरी को रहने को कहता है, लेकिन मेरी अभी भी इन बातों पर बिलीव नहीं कर रही थी। यहाँ पर हम देखते हैं कि मेरी और डर्क के बीच में एक बॉन्ड बन रहा था और डर्क ने यहाँ पर मेरी को किस भी कर लिया था। मेरी फिर डर्क को बाय बोलकर व्लेड की पार्टी के लिए निकल जाती है। वो पार्टी में मेरी को गिलबर्ट भी दिखता है, जिससे वो बहुत ही खुश थी। यहाँ पर एक आदमी मेरी को परेशान कर रहा था, तो इसलिए एना मेरी को एक रूम के अंदर ले जाती है। रूम के अंदर आने के बाद मेरी देखती है कि उसके पैर के घुटने पर लंबे लंबे पैर उग रहे हैं और घुटने की हालत पहले से बहुत ही बुरी थी। मेरी उन बालों को निकाल देती है जिससे बहुत सा खून भी निकलता है और उसके बाद में वो बॉबी से मिलती है। बॉबी मेरी को डर्क से दूर रहने को कहता है और उसके मुताबिक डर्क ने पहले ही अपनी गर्लफ्रेंड को किडनैप करके गायब करवा दिया था। मेरी बॉबी को बोलती है कि वो बस डर्क के साथ में ब्लैक पिट को लेकर एक रिसर्च कर रही है। उनकी बातों को व्लैड सुन लेता है और उनको ब्लैक होल दिखाने के लिए सेलर 51 तक ले जाता है। उस अपार्टमेंट के अंदर जाते ही दरवाज़ा अपने आप लॉक हो जाता है। अंदर से तो वो एक नॉर्मली अपार्टमेंट दिख रहा था। फिर वे लोग उस दीवार के अंदर जाते हैं जहाँ से हेला गायब हुई थी और वहाँ पर उनको एक ब्लैक पिट दिखाई देता है। व्लैड एना के शूज़ को उस ब्लैक पिट में डालता है और उसमें उसका शूज़ गायब हो जाता है, लेकिन कोई भी उस पिट को टच करने की हिम्मत नहीं कर रहा था। उसी टाइम मेरी को पुलिस का कॉल आता है कि उसकी माँ की डेड बॉडी फॉरेस्ट में मिली है और पुलिस को भी कोई आइडिया नहीं था कि बेके की मौत कैसे हुई और अपनी माँ की मौत से मेरी भी शॉक्ड में थी। अब आखिरी बार मेरी ने बीके के साथ में रूडली बात की थी और मेरी को भी उस बात का गिल्ट था। बीके के फ्यूनरल में डर्क भी आता है, जिसे देखकर बॉबी गुस्से में डर्क पर हाथ उठा देता है और गुस्से में मेरी बॉबी से नाराज होकर उससे दूर चली जाती है और मेरी भी अब अपना सामान लेकर अपनी माँ के घर में रहने के लिए चली जाती है। वहाँ पर मेरी को अपनी माँ के कुछ पेपर से ये पता चलता है कि वो भी समन फेस्टिवल को लेकर रिसर्च कर रही थी और यहाँ तक कि 1986 में एक लड़की उस पीठ में गिरकर गायब हो गई थी। बॉबी मेरी को बहुत बार कॉल कर रहा था और बॉबी मेरी से मिलने के लिए उसके घर के बाहर भी आ गया था। मेरी घर में छुप जाती है और बॉबी को नहीं पता लगने देती है कि वो घर के अंदर ही है। फिर बॉबी के जाने के बाद में मेरी नदी के पास में बने उसी घर में जाती है जिसका एड्रेस मेरी ने अपनी माँ के कुछ पेपर में देखा था। घर के सामने आर्चरी का कुछ बोर्ड लगा हुआ था, मतलब कि बॉबी यहाँ पर आता जाता रहता था। उस घर के अंदर मेरी को कुछ फाइल्स और फोटो मिलते हैं जिससे मेरी को पता चलता है कि सालों से बॉबी की एज। तभी मेरी के पास वही आदमी आता है जो कि व्लैड की पार्टी में उसे परेशान कर रहा था। उस आदमी को देखकर मेरी वहां से भागती है और वो आदमी मेरी का पीछा तो करता है। मेरी एक रनर थी तो इसलिए वे लोग उन्हें पकड़ नहीं पाते हैं, लेकिन मेरी को एक समय पर वॉमिटिंग होने लगी थी और वो रुक जाती है और उसके घुटने से भी अब वो बाल उग रहे थे। मेरी जब पीछे मुड़कर देखती है तो बॉबी वहां पर खड़ा हुआ था जो कि उसे बेहोश करके अपने अपार्टमेंट में ले जाता है। वहां पर बॉबी मेरी को उस पर ट्रस्ट करने को कहता है और मेरी को कहता है कि वो मेरी की एक नई जिंदगी शुरू करवाएगा। मेरी गुस्से में बॉबी पर अटैक करती है और बॉबी मेरी को थप्पड़ मारकर बेहोश कर देता है। फिर उसी टाइम वहां पर व्लैड आता है जिसे बॉबी कहता है कि मेरी के साथ में उसकी एक छोटी सी लड़ाई हुई थी। पुलिस भी अब तक बॉबी के दरवाजे पर आ चुकी थी तो इसलिए बॉबी व्लैड की हेल्प से मेरी को अलमारी में डाल देता है। डर्क ने मेरी की सेफ्टी के लिए पुलिस को इन्फॉर्म कर दिया था और पुलिस ऑफिसर बॉब और पीटर मेरी के बारे में बॉबी से पूछ रहे थे। बॉबी उनसे झूठ कहता है कि मेरी अपने फादर के घर पर गई है। यहाँ पर हमें पुलिस की बातों से ये पता चलता है कि डर्क अभी भी मिसिंग है और उसका कोट जंगल में मिला है जिस पर खून लगा हुआ था। यहाँ पर पुलिस जान जाती है कि बॉबी और व्लैड झूठ बोल रहे हैं और वो दोनों को अरेस्ट कर लेती है। व्लैड पुलिस को बता रहा था कि मेरी को बॉबी ने अलमारी में रखा है। पुलिस कुछ समझ पाती उसी टाइम पर कुछ लोग और बॉबी की ग्रैंड मदर आकर पुलिस और व्लैड को तीर से मार डालते हैं। फिर सभी लोग उस बिल्डिंग के अंदर जाते हैं। मेरी की जब आंखें खुलती है तो नेकेड ब्लैक पिट के पास में पड़ी थी और बॉबी की ग्रैंड मदर उसकी बॉडी पर कोई लिक्विड लगा रही थी। उसके पास में कई सारे लोग एरो लेकर खड़े हुए थे ताकि मेरी भाग न सके। फिर मेरी के पास में बॉबी आता है जो कि अपने असली डेमन के रूप में आ चुका था। ग्रैंड मदर कहती है कि डेमन तुमसे प्यार करता है और ये बस प्यार का एक सेक्रीफाइस है। अचानक मेरी के घुटने में बहुत तेज दर्द होता है और उसके घाव से एक कीड़ा निकलता है। डेमन उसी टाइम पर मेरी को उस ब्लैक पिट में डाल देता है और अंदर जाते जाते मेरी डेमन के पैर पर एक तीर घुसा देती है। कुछ देर तक मेरी को अजीब विजन आते हैं और उसके बाद मेरी खुद को एक साफ पानी के लेक में पड़ी हुई पाती है, लेकिन इस बार उसकी बॉडी में कोई भी इंजरी नहीं थी। वहीं पर मेरी को एक गुफा दिखाई देती है जिसके बाद वो चली जाती है। मेरी के बाहर आते ही एक लेडी एक बेबी गर्ल को डिलीवर कर रही थी। यहाँ पर ये लेडी मेरी के ट्रेनर डॉक्टर की वाइफ थी और दोनों उस बेबी का नाम मेरी ही रखते हैं और यहीं पर ही मूवी का एंड हो जाता है।
दोस्तों, अब आप सोच रहे होंगे कि ये आखिर कैसी मूवी है जिसमें कुछ भी समझ नहीं आया, तो मैं सीधी भाषा में आपको इस मूवी को समझाता हूँ। हम समायन नाम के एक फेस्टिवल के बारे में सुनते हैं। सालों पहले उस टाउन में सिर्फ विचेस और कल्ट मेंबर आया करते थे जो ये रिचुअल करते थे। समायन फेस्टिवल को डायबोलिक वेजिना भी कहा जाता था, जो कि वुमेन के सेक्सुअलिटी को रिप्रेजेंट करती थी। उसी जगह पर एक ब्लैक पिट भी था और हर सात साल में एक बार नवंबर को ड्रैगन को सजा देकर डेमन के नाम पर पूजा की जाती थी, जिसमें एक लड़की को सेक्रीफाइस करके ब्लैक पिट में डाला जाता था। उसके बाद वही लड़की एक लेडी से रिबॉर्न होती है, जिस तरह मेरी उस पिट में गिरी और डॉक्टर की वाइफ से रिबॉर्न हुई और मेरी की नई ज़िंदगी शुरू हुई। यहाँ पर डेमन बॉबी था, जो कि खुद सेक्रीफाइस करने के लिए लड़कियों को ढूंढता था। उसने पहले हेला को ढूंढा जो इसी तरह मारी गई, फिर वो मेरी के करीब आया ताकि वो उसके जरिए रिचुअल करे और इसीलिए बॉबी ने मेरी को Left Bank में रहने दिया जहाँ पर वो ब्लैक पिट था। उसी के बाद से ही मेरी की हेल्थ खराब होने लगी थी और उसे अजीब से सपने भी आने लगे थे। उस नदी का किनारा जो ब्लैक होता था वो उसी ब्लैक पिट को रिप्रेजेंट करता था। फेस्टिवल के आते आते नदी का किनारा पूरी तरीके से ब्लैक हो जाता था। मेरी के घुटने से निकला हुआ वो कीड़ा भी न्यू बर्थ को दिखा रहा था। डर्क और बीके को बॉबी के ऊपर शक हो गया था, तो इसलिए बॉबी के लोगों ने उनको मार दिया ताकि बॉबी ही डेमन है ये बात बाहर नहीं आ पाए। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको linkeroever मूवी का एक्सप्लेनेशन? मैं जानता हूँ कि मूवी थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन अगर आप इस मूवी को देखेंगे तो आपको पता चलेगा ये मूवी कितनी ज़्यादा डार्क और रियलिस्टिक है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आप पहली बार इस चैनल पर आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि मैं जल्दी आपके लिए और भी वीडियोज़ लेकर आने वाला हूँ।